सुपौल जिले के भीमनगर में स्थित बीएसएपी के दो सौ छियासठ पीटीसी प्रशिक्षु जवान रविवार को फूड पॉइजनिंग से बीमार पड़ गए थे। हालांकि इनमें से छह जवानों की हालत गंभीर बनी हुई है, जबकि 20 जवान वीरपुर के अनुमंडलीय अस्पताल में भर्ती है। इधर जवानों की बड़ी तादाद में बीमार होने का मामला तूल पकड़ने लगा है। सोमवार को कैंप में प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे सभी 935 जवानों ने भूख हड़ताल कर दिया है। जवान कैंप के कमांडेंट पर कई गंभीर आरोप लगा रहे हैं, वहीं पूरे मामले की निष्पक्ष जांच की मांग कर रहे हैं। रविवार को जवानों ने सुबह करीब साढ़े आठ बजे पूरी जलेबी और काबुली चने की सब्जी का नाश्ता किया था। इसके बाद दोपहर करीब डेढ़ से दो बजे के बीच अचानक कुछ जवान बीमार पड़ने लगे, लेकिन उन्हें बाहर नहीं जाने दिया गया। जवानों को कैंप से ही कुछ दवाइयां दी गई। जब शाम करीब साढ़े आठ बजे जवानों की तबीयत ज़्यादा खराब होने लगी तो आनन-फानन में 50 से 60 जवानों को वीरपुर स्थित अनुमंडलीय अस्पताल में ले जाया गया। इसके बाद थोड़ी बहुत समस्या महसूस करने वाले जवान भी अनुमंडलीय अस्पताल में पहुंचने लगे। देखते ही देखते रात साढ़े दस बजे तक जवानों की ये तादाद बढ़कर दो सौ छियासठ हो गई। जवानों ने सोमवार की सुबह कमांडेंट के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। जवानों ने कहा कि Bihar के विभिन्न जिलों से जवान यहां पीटीसी ट्रेनिंग के लिए डेढ़ महीने से रह रहे हैं, लेकिन यहां प्रशिक्षण की शुरुआत से ही हर दिन खराब क्वालिटी का खाना परोसा जा रहा है। वहीं अधिकारियों को शिकायत करने के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं हो रही है।